तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung के मोबाइल में बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि Samsung के मोबाइल में पांच जगह आपको Recycle Bin के ऑप्शन अवेलेबल होते हैं, जो कि Samsung के प्री इंस्टॉल्स ऐप में होते हैं। ये ऑप्शन कौन-कौन सी ऐप में होते हैं, कहाँ ये मिलते हैं, कैसे इनको यूज़ करेंगे और एक्चुअल में कैसे इनको ऑन या ऑफ कर पाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ पांच ऐप जिसमें Samsung की तरफ से प्री इंस्टॉल आपको Recycle Bin का फीचर मिलता है, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों। यहाँ पर अगर आप इन साइड Recycle Bin को अगर आप सेटिंग पे जाके भी सर्च करेंगे तो भी आपको वो ऑप्शन नहीं मिलने वाला। अगर मैं देख रहा हूँ यहाँ पर आ चुका हूँ, अगर मैं यहाँ पर सर्च भी करूँगा तो भी आपको यहाँ पर नहीं पता लगने वाला, क्योंकि वो प्री इंस्टॉल ऐप के अंदर अलग से मतलब उसी के अंदर आपको मिलेगा, इनबिल्ड मिलता है। और अगर आप सर्च भी करेंगे तो कहीं वो आपको ऑप्शन अवेलेबल नहीं मिलने वाला। चाहे आप यहाँ पर सर्च कर लें, चाहे आप यहाँ पर फाइंड ऐप में भी सर्च करेंगे तो भी आपको अवेलेबल नहीं होने वाला है। तो सबसे पहला जो बताने वाला हूँ वो है मैसेज को लेके। अगर आप अपने मोबाइल में मैसेज करते हैं या बोल सकते हैं मैसेज को, किसी मैसेज को डिलीट करते हैं, तो वहाँ पर आपको एक Recycle Bin का ऑप्शन मिल जाता है, वो ईजिली आपको वहाँ पर मिल जाएगा और उसको आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं। उसके लिए आप देखेंगे यहाँ पर अगर मान लीजिए मेरे पास ये कोई भी मैसेज आया, मैंने उस पर क्लिक करा और यहाँ से उसको मैंने यहाँ से मूव टू, आप देख रहे होंगे ऑप्शन मिल रहा है आपको यहाँ पर मूव टू Recycle Bin का। जैसे मैं यहाँ पर मूव टू Recycle Bin करूँगा, यहाँ पर जाऊँगा थ्री डॉट्स में और यहाँ जाऊँगा, आपको दिख रहा होगा Recycle Bin का ऑप्शन आपको यहाँ पर अवेलेबल दिख रहा होगा। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके जितने भी Recycle Bin, जितने भी आपने मैसेज डिलीट करे होंगे तीस दिन के अंदर अंदर, अगर तीस दिन के ऊपर होंगे तो यहाँ से भी डिलीट हो जाएंगे, अगर तीस दिन के अंदर होंगे तो आपको यहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है message in this recycle bin will be permanently delete after thirty days. यहाँ पर आप चाहें तो उसको एडिट कर सकते हैं, वापस अगर आपको रिस्टोर करना है तो यहाँ पर आपको रिस्टोर का ऑप्शन मिल जाएगा और डिलीट करना है तो डिलीट कर सकते हैं, और पूरा बल्क में करना हो तो यहाँ से आप इसको बल्क में भी डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर Samsung के जो मैसेज ऐप है यहाँ पर आपको Recycle Bin का ऑप्शन को बंद करने का फीचर नहीं दिया गया, क्योंकि ये बहुत अच्छा मतलब कह सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज होते हैं, बाय डिफॉल्ट कभी डिलीट हो जाए तो उसके लिए यहाँ पर आपको मैसेज में Recycle Bin का ऑप्शन को ऑफ करने का फीचर नहीं दिया गया है। उसके बाद दोस्तों मैं सेकंड बताने वाला हूँ वो है फाइल मैनेजर को लेके। अगर अपने मोबाइल में अगर आप फाइल मैनेजर पे जाएंगे, वहाँ पर आप गलती से किसी फोटो या वीडियो या कोई भी डॉक्यूमेंट्स को फोल्डर को डिलीट मार देते हैं तो वहाँ पर आप प्री इंस्टॉल उसको Recycle Bin में सेव कर सकते हैं। आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पर फाइल मैनेजर खोल लिया है। यहाँ जाना है आपको थ्री डॉट्स में, थ्री डॉट्स में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ Recycle Bin वाले ऑप्शन पे, आपको दिख जाएगा यहाँ पर मेरा कोई डाटा डिलीट नहीं है तो यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा है। यहाँ पर भी आपको तीस दिन के ऊपर का डेटा होगा वो डिलीट हो जाएगा और तीस दिन के अंदर का भी जो भी आपने डिलीट करा होगा फोटो, वीडियो, आइडियो, फोल्डर या जो भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा। इस फीचर को आप बंद कर सकते हैं। इसके लिए जाना है यहाँ थ्री डॉट्स में, थ्री डॉट्स में जाने के बाद आपको जाना है सेटिंग पे, सेटिंग जाने जाने के बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा Recycle Bin का, आपको चाहे तो उसको ऑफ या ऑन कर सकते हैं।
जो थर्ड बताने वाला हूँ वो है वॉइस रिकॉर्डर को लेके। अगर अपने मोबाइल में आप वॉइस रिकॉर्ड करते हैं और उसको भी डिलीट मारते हैं तो वहाँ पर भी आपको Recycle Bin का ऑप्शन मिलता है। तो ये आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पर Samsung के प्री इंस्टॉल वॉइस रिकॉर्डर पे आ गया हूँ। यहाँ पर आने के बाद आपको ये जाना है थ्री डॉट्स में। थ्री डॉट्स में जाने के बाद सबसे ऊपर आपको मिल जाएगा Recycle Bin का ऑप्शन। यहाँ पर भी अगर कोई ऑडियो आप रिकॉर्ड करके डिलीट मारते हैं वो भी तीस दिन के अंदर यहाँ पर सेव हो जाएगी और बाद में परमानेंटली डिलीट हो जाएगी। इसको भी ऑफ कर सकते हैं, उसके लिए जाना थ्री डॉट्स में, यहाँ जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा Recycle Bin का, आप इसको ऑन या ऑफ यहाँ से कर सकते हैं। तो जो मैं फोर्थ बताने वाला हूँ वो है Samsung गैलरी को लेकर। अगर आप गैलरी में जाएंगे तो वहाँ पर आपको Recycle Bin का ऑप्शन मिलता है। ये तो सबको पता होगा, तो मैं फिर भी बता देता हूँ आपको। यहाँ Samsung की गैलरी खोल लेंगे, यहाँ जाना है यहाँ पर और यहाँ Recycle Bin पे जाएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर भी तीस दिन का आपका डेटा सेव होता है, तीस दिन बाद ऑटोमेटिक यहाँ से डिलीट हो जाता है। इसको ऑन या ऑफ कर सकते हैं। उसके लिए जाना है थ्री डॉट्स पे, सॉरी उसके लिए जाना है आपको यहाँ पर। यहाँ जाने के बाद जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पर Recycle Bin का ऑप्शन मिल जाएगा, ऑन या ऑफ का फीचर, आप इसको ऑन या ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों मैं लास्ट बताने वाला हूँ या बोल सकते हैं फिफ्थ बताने वाला हूँ, वो भी बहुत यूजफुल है, वो है कॉन्टैक्ट को लेके। बाई चांस हमसे कोई कॉन्टैक्ट इमरजेंसी डिलीट हो जाता है तो हम उसको रिकवर कैसे करें, तो वहाँ पर आपको प्री इंस्टॉल एक Recycle Bin का ऑप्शन मिलता है जिसको आप बंद नहीं कर सकते। जैसे कि Samsung मैसेज में दिया गया था, वहाँ पर सिक्योरिटी पर्पज से सेम मैसेज कॉन्टैक्ट में भी दिया गया है, आप उसको ऑफ नहीं कर सकते। यहाँ पर जाएंगे अगर आप Samsung कॉन्टैक्ट में, कॉन्टैक्ट में जाने के बाद आपको जाना है थ्री डॉट्स पे। थ्री डॉट्स में जाने के बाद थ्री डॉट्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा, सॉरी उसके बाद आपको जाना है यहाँ थ्री लाइंस में। लाइंस में जाने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा Recycle Bin का ऑप्शन, आपको दिख रहा होगा ये यहाँ पर Recycle Bin का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर भी आपके तीस दिन के अंदर आपका डेटा यहाँ पर ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा। उसके बाद आप इजीली कर उसका यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने यहाँ पर एक नंबर को लिया और यहाँ से मैंने डिलीट करा, यहाँ पर आपको बता देगा मूव टू Recycle Bin. जैसे ही आप Recycle Bin पे जाएंगे यहाँ देखेंगे Recycle Bin पे आपको लिख जाएगा कि ये नंबर आपका डिलीट हुआ है। आप उसको सिंपल यहाँ पर क्लिक करके उसको रिस्टोर कर सकते हैं। तो बहुत ही यूजफुल फीचर था ये जो पांच मैंने आपको बताया कि पांच जगह आपको Recycle Bin के ऑप्शन मिलते हैं। शायद ही बहुत सारे लोगों को पता हो और बहुत सारे लोगों को नहीं भी पता हो। दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you.